परिचय स्कूल में अब समय खाने का समय है। आप और आपके दोस्त लौन में हैं। अचानक एक चमकदार रोशनी आपकी आँखों से टकराती है। आप और आपके दोस्त वहां से दूसरी तरफ हो जाते हैं। इस बार ये चमकदार रोशनी आपके एक दोस्त से टकराती है। लगता है जैसे ये चमकदार रोशनी आपके पीछे-पीछे चल रही है। आप ब्रहमित हो जाते हैं। आप इधर-उधर देखते हैं। तभी आपको थोड़ी दूरी पर आपका दोस्त अमन अपने हाथ में एक आईना लिए नजर आता है, अब आपको पता चलता है कि इस शरारत के लिए अमन जिम्मेदार था, लेकिन उसने ऐसा कैसे किया? इस बारे में आपको पता नहीं है, इस पार्ट में हम प्रकाश, छाया और परावर्तन के बारे में विस्तार से चर्चा करेंगे. प्रकाश को परिभाशित करना, चमकदार चीज़ों को परिभाशित करना, पारदर्शी, पारभासी और अपारदर्शी चीज़ों के बीच अंतर बताना, छाया कैसे बनती है? इस बारे में जानना, छाया के लक्षणों की सूची बनाना, एक पिन होल कैमरे के कारे को समझाना रोशनी के परावर्तन को परिभाशित करना प्रकाश क्या है? रात का समय है और आप घर के अंदर कदम रखते हैं चारों तरफ अंधेरा है सब कुछ काला लगता है आप कुछ भी देख नहीं पाते आपके पिता लाइट जला देते हैं अब आप सब कुछ साफ साफ देख पा रहे हैं इसका मतलब प्रकाश देखने की योगता देता है इसलिए प्रकाश को उर्जा का एक रूप कहते हैं जो हमें चीजों को देखने की योगता देता है चमकदार चीजें आपको स्कूल पहुंचने में देरी हो रही है आपको अपने मोजे नहीं मिल रहे हैं आप उन्हें कबड में ढूंड़ते हैं कबड में क्योंकि अधिरा है इसलिए आप ट्यूब लाइट जला लेते हैं मोजों को ढूंड लेने के बाद आप light पुझा दे दे हैं, क्यूंकि वहाँ दिन की परियाप्त रोष्णी है. हमने अभी दो तरह के प्रकाश की बात की, tube light से आने वाला प्रकाश और दिन का प्रकाश, यानि सूरच से आने वाली रोष्णी. सूरच की रोष्णी प्राकृतिक होती है, जबकि ट्यूब लाइट की रोशनी कृत्रिम होती है। जिन चीजों की रोशनी अपनी होती है, उन्हें चमकदार चीजें कहा जाता है। इस प्रकार हमारे उधारण में सूरे और ट्यूब लाइट दोनों ही चमकदार चीजों के उधारण है। पारदर्शी, अपारदर्शी और पारभासी चीजें चीजों को पारदर्शी, पारभासी या अपारदर्शी इस आधार पर कहा जाता है, जिस तरह वे प्रकाश के साथ पेश आती हैं, जिन चीजों में से प्रकाश आर पार गुजर जाता है उन्हें पारदर्शी चीजें कहा जाता है किसी पारदर्शी चीज में से उस पर पढ़ने वाला अधिकतर प्रकाश दूसरी ओर निकल जाता है इसलिए हम उनके आर पार देख सकते हैं शीशा, साफ, हवा और शुद्ध पानी आदी पारदर्शी चीजों के उधारण हैं जिन चीजों के आर पार पार प्रकाश नहीं गुजर बाता उन्हें अपारदर्शी चीजें कहा जाता है परिणाम सौरूप हम उनके आर पार नहीं देख सकते जब प्रकाश किसी अपारदर्शी चीज पर पड़ता है तो इसकी छाया दूसरी ओर बन जाती है लकडी, धातू की शीट, गहरे रंग वाली प्लास्टिक और पत्थर आदी अपारदर्शी चीजों के उधारण है जो चीजें आशिक रूप से पारदर्शी और आशिक रूप से अपारदर्शी होती है उन्हें पारभासी चीजें कहा जाता है प्रकाश इन में से छितर कर या डिफ्यूज होकर गुजरता है फ्रोस्ट किया गया शीशा, ट्रेसिंग पेपर, ग्रीस्ट पेपर आदी पारभासी चीजों के उधारण है प्रकाश कैसे चलता है आप और आपका भाई आशिश स्कूल से अभी अभी लोटे है आपकी माँ आप दोनों को पीने के लिए लेमिनेट देती है आपका शरार्ती भाई ग्लास में से स्ट्रॉ को निकाल कर उसमें से आपको देखने की कोशिश करता है कुछ समय बाद ये पतली स्ट्रॉ मुड़ जाती है अब जब आशिश इसमें से आपको देखने की कोशिश करता है तो वो सफल नहीं हो पाता क्या आपके भाई की ये गतिविथी कुछ साबित करती है? जी हाँ, करती है. ये साबित करती है कि प्रकाश एक सीधी रेखा में ही चलता है. चाया का निर्माण रवीवार की सुभा आप दूद्ध खरीदने बाजार जा रहे हैं. सूरे सामने से आप पड़ चमक रहा है. आपको अपने पीछे, जमीन पर अपनी चाया नजर आती है. उसी दिन शाम को आप पार्क में फुटबॉल खेलते हैं. सूरे की किरने आपकी कमर पर पढ़ रही हैं. अब आपको अपनी चाया जमीन पर अपने सामने नजर आती है. कुछ समय बाद सूरे छिप जाता है. अब आपको कोई चाया नजर नहीं आती. आप भ्रमित हो जाते हैं. आप जानना जाते हैं कि चायाओं का निर्मान कब होता है. आप ये भी जानने को सुख हैं कि किस दिशा में चायाओं का निर्मान होता है. चायाओं का निर्मान तब होता है जब प्रकाश के रास्ते में कोई अपार दर्शी चीज रखती जाती है. चायाओं को केवल एक स्क्रीन पर ही देखा जा सकता है. जमीन, कमरे की दीवारें, इमारत और ऐसी ही दूसरी सथें चायाओं के लिए पर्दे का काम करती हैं. चायाओं का निर्मान रोशनी के स्रोत की विप्रीद दिशा में भी होता है. सुभा क्योंकि सूरे आपके मूँ की ओर था, इसलिए चाया आपके पीछे थी. शाम को सूरे आपके पीछे था, जिस कारण चाया आपके सामने बनी. जब सूरे छिप गया, तो कोई रोशनी नहीं थी, इसलिए कोई चाया भी नहीं थी. चायाओं के लक्षन आपने अभी चायाओं के बारे में कुछ दिल्चस्प तत्यों को जाना. आईए, अब चायाओं के कुछ महतपूर्ण लक्षनों की लिस्ट बनाएं. चाया का निर्माण तब होता है, जब प्रकाश किसी अपार दर्शी चीज़ पर पड़ता है. चाया का निर्माण उस दिशा में होता है, जो प्रकाश के सुरोत के विप्रीथ होती है. चाया की बाहरी आकरिती, चीज की बाहरी आकरिती से मेल खाती है. प्रकाश जितना चमकदार होगा, चाया उतनी ही घनी होगी. प्रकाश या चीज का रंग कुछ भी क्यों नहो, चायाएं हमेशा गहरे रंग की होती है. प्रकाश का सुरोत किसी चीज के जितना नज़्दीक होगा, चाया उतनी ही बड़ी होगी. पिन होल कैमरा पिन होल कैमरा एक लाइट प्रूफ बॉक्स होता है, जिसमें एक और एक छोटा सा छेद होता है. किसी चीज से आने वाला प्रकाश इस सुराख में से गुजरता है, और उससे इस बॉक्स की विपरीद साइट में उस चीज की उल्टी छवी बनती है. आईए जाने कि कोई पिन होल कैमरा कैमरा कैसे बनाया जाता है. कोई कार्ट बोर्ड या टीन का बॉक्स लें, इस बॉक्स की एक साइट को काट कर खोल लें, और उसके उपर एक ट्रेसिंग पेपर चिपका दें. जिस तरफ आपने ट्रेसिंग पेपर चिपकाया है, उससे उल्टी ओर वाली साइट में बीच में एक छोटा सा छेद कर लें. अब इस बॉक्स को चारों ओर से बंद कर दें, पिन होल कैमरा इस्तेमाल के लिए तैयार है. अब छेद वाली साइट को किसी प्रकाश मान चीज की ओर करें, इस चीज की छवी ट्रेसिंग पेपर पर बन जाएगी. इस छवी का आगार निम्न बातों पर निर्भर करता है. चीज और सुराग के बीच जितनी अधिक दूरी होगी, छवी उतनी ही छोटी होगी. परावर्तन आपके स्कूल में रेसिस के दौरान अमन ने आपके चेहरे पर एक चमकदार रोशनी को चमकाया. उसने एक आईनी के जरीए ऐसा किया. लेकिन उसने ऐसा किया कैसे? उसने आईनी के जरीए सुरी की रोशनी को आपकी दिशा में डिफलेक्ट किया. अमन की ये शरारत ये साबित करती है कि कोई आईना खुद पर पढ़ने वाले प्रकाश की दिशा को बदल देता है. किसी चमकदार सतह दौरा प्रकाश की दिशा में परिवर्तन को प्रकाश प्रकाश का परवर्तन कहते हैं। सारांश आए, हमने जो कुछ सीखा है, उसे संक्षेप में दोराएं। प्रकाश उर्जा का एक ऐसा रूप है, जो चीजों को देखने लायक बनाता है। प्रकाश एक सीधी रेखा में चलता है। जिन चीजों से होकर प्रकाश गुजर सकता है, उन्हें पारदर्शी चीजें कहा जाता है। जिन चीजों से होकर प्रकाश नहीं गुजर पाता है, उन्हें अपारदर्शी कहते हैं। जो चीजें आंशिक रूप से पारदर्शी होती हैं और प्रकाश को अपने आर पार फैला कर गुजारती हैं, उन्हें पार भासी या अर्थ पारदर्शी कहते हैं। जब किसी अपार दर्शी चीज को रौशनी के रास्ते में रखा जाता है, तो ये चीज एक छाया बनाती है। जब कोई चमकदार सतह प्रकाश की दिशा को परिवर्तित करती है, तो इसे रौशनी का परवर्तन कहते हैं।